नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी खतरनाक एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिसने प्ले स्टोर के ऊपर तहलका मचाया हुआ है और पूरे वर्ल्ड वाइड वो फैली हुई है और काफ़ी पॉपुलर भी होती जा रही है। दोस्तों, इस एप्लीकेशन को हम खतरनाक इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हाल ही में न्यूज़ चैनल्स के अंदर भी इस एप्लीकेशन के खतरनाक होने के बारे में बताया गया है। दोस्तों, वो एप्लीकेशन कौन सी है उसको हम आपको डिटेल में बताएंगे। दोस्तों देखिए, उस एप्लीकेशन का नाम है Face App. ये आप देख सकते हैं, आप प्ले स्टोर पर जाइए, आप Face App लिखेंगे तो देखिए इस तरह का ये वाली एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। इस एप्लीकेशन का खास काम क्या होता है, इस एप्लीकेशन का नॉर्मल काम क्या होता है, ये आपको जवान से बूढ़ा बना देता है। आप अगर मेल हैं तो आपको फीमेल बन जाएंगे, फीमेल है तो आप मेल बन सकते हैं, आप इसमें मेकअप कर सकते हैं। इस तरह का मतलब एक तरह का फ़नी ऐप है ये। तो इससे बहुत ही लोग इंटरटेन हो रहे हैं। लेकिन ये एप्लीकेशन जो है वो आपका डाटा चुरा रही है और वो किस तरह से चुरा रही है वो भी मैं आपको आगे बताता हूँ। दोस्तों, इस एप्लीकेशन के बारे में अभी हाल ही में न्यूज़ चैनल्स में भी ये बताया गया था कि ये एप्लीकेशन जो है वो ख़तरनाक हो सकती है अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो। ये रशियन कंपनी की एक एप्लीकेशन है और अमेरिकन कंपनीज़ ने भी इस एप्लीकेशन के ऊपर ये दावा किया है कि ये आपके या यूज़र के पर्सनल डाटा को चोरी करके अपने सर्वर के अंदर रिकॉर्ड कर रहा है। लेकिन इस एप्लीकेशन का कहना यह है कि वो इस एप्लीकेशन में डाटा तो यूज़ करता है, डाटा तो लेता है, लेकिन वो 24 घंटे या 48 घंटे के अंदर ही सर्वर में से डिलीट कर देता है। लेकिन इसकी कोई गारंटी नहीं है दोस्तों कि आपके ये डाटा को अपने सर्वर में से डिलीट करता भी है या नहीं करता। दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं कि Face Application जब आप इसको देखेंगे तो इसमें आपको सिर्फ यही मिलेगा कि इसके अंदर आप यंग से ओल्ड हो गए हैं या मेल से फीमेल बन गए हैं, लेकिन ये आपके फ़ोन से कुछ खास परमिशंस ले लेता है। वो कैसे, देखिए हम आपको यहाँ पर दिखाते हैं। देखिए, जैसे ही हमने प्ले स्टोर पे लिया तो आप भी इसी तरह से प्ले स्टोर पर जाकर Face App यहाँ पर लिख सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक कीजिए इधर। तो आप यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसमें आप एप्लीकेशन की पूरी डिटेल आपको यहाँ देखने को मिलेगी। तो आप यहाँ पर देखिए, नीचे के आप रिव्यूज़ पे मत जाइए, आप यहाँ पर रीड मोर पर आपको क्लिक करके देखना होगा। आप यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर इस एप्लीकेशन की पूरी डिटेल दी गई है कि इस एप्लीकेशन से आप क्या कर सकते हैं या क्या किया जा सकता है। दोस्तों, ये एप्लीकेशन जब फेमस हुई थी जब अभी हाल ही में अमेरिकन प्रेसिडेंट्स की भी फ़ोटो जो है वो काफ़ी ओल्ड बना दी गई थी, या कई हमारे भी बॉलीवुड के जो सेलिब्रिटी हैं उन्होंने भी इस एप्लीकेशन का यूज़ करके यंग से वो ओल्ड बन गए थे। तो ये काफ़ी पॉपुलर हुई और रातों रात इसके मिलियंस जो हैं वो डाउनलोड हो चुके। देखिए तो दोस्तों, ये खतरनाक क्यों है? अब आप देखिए यहाँ पर नीचे आपको एक सेक्शन दिखेगा परमिशन का। तो यहाँ पर इस एप्लीकेशन में कुछ परमिशन मांगी जाती है। तो यहाँ पर इसमें इस, इसको जूम करके तो दिखा नहीं पाऊंगा, तो मैं यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट खींचकर आपको उसमें जूम करके दोस्तों दिखाऊंगा। जब आप इस ऐप परमिशन पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अब देखिए मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया हुआ है और इसको मैंने जूम करके आपको दिखाया है। तो यहाँ पर आप देखिए पहले नंबर पे ये क्या परमिशन आपसे मांग रही है कि आपके फ़ोन की से ये कैमरा से फ़ोटो भी खींच सकती है, वीडियो भी ले सकती है। चलिए वो तो एक काम करेगी ही, क्योंकि ये Face App है तो आपकी फ़ोटो खींचकर इसको उसको मॉडिफाई करेगी, ठीक है। दूसरे नंबर पे क्या परमिशन मांग रही है आप देखिए, स्टोरेज की परमिशन ये आपके फ़ोन से मांगती है, यानी कि ये आपके फ़ोन के एसडी या आपके फ़ोन के अंदर जो भी डाटा है उसको ये मॉडिफाई भी कर सकती है। मॉडिफाई का मतलब उसको चेंज भी कर सकती है और उसे डिलीट भी कर सकती है। ये एक खास ध्यान देने वाली बात है दोस्तों। आप किसी दूसरी परमिशन को अपने फ़ोन के अंदर कुछ भी चेंजेस करने की परमिशन दे रहे हैं और उसे डिलीट भी करने की परमिशन दे रहे हैं। तीसरी बात, नीचे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि ये आपके एसडी कार्ड के अंदर जो भी कंटेंट है, चाहे वो आपके मोबाइल बैंकिंग हो, चाहे वो आपका सीक्रेट वॉलेट हो, उसके कोई भी कंटेंट हो, उसको पढ़ने की भी यहाँ पर परमिशन आप इसको दे रहे हैं। उसके अलावा नीचे आप ये अदर्स का जो ये ऑप्शन देख रहे हैं यहाँ पर, ये अदर्स के ऑप्शन पे भी नीचे आपको फुल एक्सेस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यानी कि ये आपके फ़ोन के नेटवर्क से अपने सर्वर के अंदर कुछ भी डाटा ले सकता है, आपके इंटरनेट से कुछ भी डाटा जो है वो प्रोवाइड किसी को भी कर सकता है, या गूगल सर्विस को दे सकता है, या गूगल सर्विस से अपना डाटा ले सकता है, या ऐसी बहुत सारी परमिशंस है जो ये आपके फ़ोन से डायरेक्ट ये कनेक्ट होकर अपने सर्वर के अंदर इंस्टॉल कर सकता है। लेकिन इस एप्लीकेशन का तो कहना ये है कि वो 48 घंटे के अंदर आपका जो परमिशन है वो सर्वर से डिलीट कर देते हैं, लेकिन इसमें कोई गारंटी की बात नहीं है कि वो आपका डाटा डिलीट कर ही दे। तो दोस्तों, हाल ही में इसके बारे में न्यूज़ चैनल्स में ये बताया गया था कि हो सकता है आपकी, आप यहाँ पर इस एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हो और आपने अपनी फ़ोटो को यंग से ओल्ड बनाया हो और या कुछ चेंजेस करे हो, तो वो किसी भी चीज़ में वो यूज़ कर सकते हैं और किसी भी प्रकार में उसको इस्तेमाल किया जा सकता है, चाहे आपको पता भी ना हो और किसी भी कंट्री में किसी भी प्रोडक्ट या किसी भी कारण से आपकी वो फ़ोटो वहाँ पर बड़े-बड़े होर्डिंग्स में लग जाए या किसी मिसयूज़ के अंदर आ जाए। तो इस तरह के इस एप्लीकेशन के साथ खतरे जुड़े हुए हैं, इसीलिए इस एप्लीकेशन को ख़तरनाक कहा गया है दोस्तों। दोस्तों, ये वीडियो इसीलिए मैंने बनाई क्योंकि न्यूज़ चैनल में मैंने भी देखा था और आप में से शायद कुछ लोगों ने देखा भी होगा, तो आप समझ सकते हैं। इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई ताकि आपको इस एप्लीकेशन के बारे में मैं पूरी जानकारी दे सकूं। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों अपने परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए ताकि वो भी इसकी जो बारीकियाँ हैं वो जान पाएँ। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।